हेलो दोस्तों तो देखे आज के इस वीडियो में आपको गक्छा नौमी हिंदी विशाय का पेपर बताने वाले हैं अर्थबार सिक्थ के लिए काफी helpful होने वाला है आपके लिए तो चले श्टार्ड करते हैं प्रशने क्रमा केक से बिद सॉलूशन के साथ आपको बताते जा रहे हैं तो ध्यान से देखते जाएए इसके आंसर भी इसी में दिये गए हैं ठीक है तो प्रशने क्रमा केक में दिये गए हैं सही बिकल्प अब सही सभी बिकल्प आप देख लीजिए और इनके डारेक्ट आपको हम आंसर बताते हैं ठीक है तो सभी सही बिकल्प आपको अच्छे से पढ़ते जाना है सभी के आंसर बताते जा रहे हैं तो यहीं के यहीं आपको याद करते जाना है तो देखिए प्रश्णिक्रमांग एक में जो सही बिकल्ब दिये गए थे तो यहाँ पर सभी के आंसर है जैसी कि यहाँ पर 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 तो जितने भी सही बिकल्ब थे यहाँ पर 9 सभी के आंसर दिये गए है तो देखिए हाँ पर सभी रिक्तिस्थान को ध्यान से देखिए और इनको अच्छे से कंप्लिट कीजिए याद कीजिए क्योंकि आपका पेपर जल से जल्द होने वाला है टाइम कम है तो अभी क्या भी इनको याद करके जाईए आप ध्यान से सभी कोशन को अच्छे से पढ़ लेना है सभी रिक्तिस्थान को ध्यान से पढ़ लेना है और इसकी आंसर भी आपको बताते हैं तो देखिए यहाँ पर यह आंसर दिये हुए है तो इन सभी आंसर को देख लीजिए और सभी खालिस्तान में आप भर लीजिए इसके बाद प्रिश्ने क्रमांग 3 देखते हैं तो देखें प्रिश्ने क्रमांग 3 में 77 पूँचे गए तो सभी 77 का आप एक स्क्रीन सॉर्ट ले लेजिए फिर इनके बताते हैं आंसर आपको 77 वाले ठीक है तो यहाँ पर दियेगा है प्रश्निक्रमांग तीन में 77 तो सभी को ध्यान से पढ़ना है आपको अच्छे से पढ़कर जाना है तो देखें यहाँ पर 10-11 तो सभी को देख लीजिए और देखें 11 तक हो गए थे ना ठीक है देखते जाईए और आप नोट करते जाईए और इना अच्छे से याद कर लीजिए इसके बाद आता है प्रश्निक्रमांग 4 जिसमें पूछी गई है सही जोडी तो सही जोडी को भी ध्यान से देखिए और इसका अंसर भी आपको बताते हैं कि कौन सी सही जोडी कहाँ पर मिलाना है तो अभी आप देख लीजिए इसका स्क्रीन सोट भी ले सकते हो आप ठीक है और यहाँ पर देखिए इस सही जोडी थी ना तो इसके बाद मैं देखिए हैं आपर प्रशने करमांग 5 आता है तो प्रशने करमांग 5 में क्या करना है आपको एक सब्दे एक बाक में उत्तर लिखना है तो प्रशने करमांग 5 को ध्यान से देखिए और इसका आंसर भी यहीं पर लिखा हुआ है तो एक बाग वाले एक question अच्छे से आपको complete कर लेना है ठीक है इनको अच्छे से complete कीजे छटमा, साथमा, आठमा, नौमा, दसमा, ग्यारमा, बारमा तो ध्यान से सभी को देखते जाएए और screenshot लेते जाएए आप या तो आप लेख भी सकते हो तो ध्यान से बेडियो को रोक रोक कर सभी को पढ़ते जाएए सभी के आंसर आप देख पा रहे होंगे, स्क्रीन पर आपको दिख रहे होंगे सभी के आंसर दिये हुए हैं प्रिशने क्रमांग 12, 13, 14, 15, 16 सभी के आंसर यहाँ पर दिये गए हैं तो आप यहीं की यहीं पढ़ते जाएए, वीडियो को रोक रोक कर देखें आप, ताकि कोई भी दिक्कत ना हो और आपको आंसर भी याद होता जाए, तो प्रिश्णिक्रमांग छटमा का 1st, 2nd, 3rd देख लीजिए, इसके बाद यहाँ पर फोर्द दिया हुआ है, तो इसी प तो देखें यहाँ पर, 12 में के बाद 13 मा देख लीजिए, 14 मा, 15 मा, फर इसके बाद में आता है, 16 मा, यहाँ पर दिया हुआ है, 17 मा, तो सभी के आंसर आप ध्यान से देखते जाएए, तो आपका पेपर अच्छा जाए, इसमें से जो भी कोशन आए, आप अच्छे से करके आप, ठीक है, तो दियान से देखते जाएए, इसके बाद में देखें, 20 मा तक हो गया था, 21 मा देख लीजिए, रिपोतार जिसे आप क्या समझते हैं, इसके बाद में देखें, यहाँ से सभी दिये गए हैं, यहाँ पर देख सकते हो, आप देखें, यहाँ पर दिया सभी को बीडियो को रोक रोक कर थोड़ा देखते जाए ध्यान से ठीक है तो देखें हाँ पर कहानी उपन्यास में चार अंतर आपको अच्छे से पढ़ लेना है एक आंके और नाटक में अंतर पढ़ लेना है ध्यान से देख दिये गए है जीवनी और आत्म कथा में आपको अच्छे से अंतर पढ़ लेना है दिये गए है ठीक है यही काफी important question है जो कि आपके पेपर में आने वाले है तो दियान से सभी को देखते जाए है मुंसी प्रैम्चंद या फर हरी संकर परसाई जी का यहाँ पर आपको साहतिक परीचा देना है निमने बिंदो के आधार पयानी की दो रचनाएं बताना है भासा सेली बताना है साहत में इस्थान तो मुंसी प्रैम्चंद जी की यहाँ पर रचनाएं भी दी गई है और यहाँ पर आगे भी भासा स forecasts एली और साहित हम new इस्थान दिया हुआ है तो आप देख सकते हो और इसका screen shot भी ले सकते हो ठीक है देखिए इसके बाद इसमें एक देखिए यहाँ पर किया गध्यास दिया हुआ है संदर प्रशंगंऔ आपको अच्छे से कंपलेट करना है इसमें आपको अपने प्राचार महुदाय को इस ता ना उत्रप्रमाण पत्र है तो इस प्रकारा आप लिख सकती हो तो इसे आप पच्छे से आपको पढ़ लेना है एक बार और एक बार लेक कर भी देख लेना है तो इसे यहाँ पर इसे पढ़ लेक 하는데 वह बता लेकर अपको बहुत सारे बता रहा हूं ताकि आप अच्छे से पढ़ कर जाओ और जो भी आए अच्छे से आप उसको कर कर आओ ठीक है तो इसमें जो भी इम्पोर्टेंट थे निमंद और एप्लिकेशन और लेटर ठीक है वो बता दी यानि कि पत्र और रातना पत्र इसके बाद मैं देखिए आपर बारसिक परिक्षा की तैयारी की संबंद में पिताजी को पत्र दिया हुआ है ठीक है इसके बाद में निमंद लेखन दिया हुआ है तो बिग्यान के चमदकार आप अच्छे से करके जाएए यही आने वाला है और देखिए विग्यान के लिए यहां पर बिद्यार्दी ही चीमन में और यहां पर परया और प्रिदूसन का भी आपको करकर जाना है ठीक है तो इन सभी को आपको अच्छे से पढ़ कर ganze आगा निमंद तो आप हुआ है इसकी बाद में यहां पर श्रमाचाय पत्रों का महत्त पड़्याबरम प्रतूसनल पुस्त कालाय का महत्त तो यह रूप रहखा आदी दो नम्मर में तो इसे आप ध्यान से पढ़ लेना है सभी वह विग्यान के चमतिकार और कोविड-19 वाल आपने मंद देख लेना